So hello my dear students, आज की वीडियो में हम करने वाले हैं Class 9th का एनसीईआरटी मैथ्स। ये चैप्टर नंबर 2 का एक्सरसाइज 2.4 है और क्वेश्चन नंबर 11 है। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड वीडियो को लाइक भी कर दो। आप लोग लाइक नहीं करते हो, बस देख के चले जाते हो। <laughs> सो प्लीज़ लाइक कर दो। तो चलो करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 11 है जिसमें फैक्टराइज करना है 27 x cube plus y cube plus z cube minus nine x y z. So इसमें आपको एक फॉर्मूला और बताया गया है कि x cube plus y cube plus z cube minus three x y z अगर हो तो हम क्या लिखते हैं इसका, x plus y plus z, ठीक है, ये वाई है, एंड ब्रैकेट में x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x होता है, ठीक है, यहाँ पे जेड एक्स, ये इसका फॉर्मूला होता है जो मैंने, अ, लिखा है, ठीक है, x cube plus y cube minus z cube minus three x y z, तो ये पूरा कंबाइन इसका फॉर्मूला है। इस तरीके से अगर आप देखोगे ये वाला जो लिखा है बिल्कुल इस तरीके से नहीं लग रहा है। अगर मैं इसको लिखूं ट्वेंटी सेवन एक्स क्यूब है तो यहाँ थ्री एक्स क्यूब, ठीक है, plus y cube plus z cube and minus three into three x into y into z, तो बिल्कुल वही हो गया, इस तरीके से ही हो गया। तो क्या हम इसको भी तो इस तरीके से लिख सकते हैं, तो लिखो यहाँ पे क्या दिक्कत है, x plus y plus z, तो three x plus y plus z and bracket में क्या हो जाएगा, थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर माइनस एक्स वाई तो three x y minus y z तो y z minus z x तो थ्री एक्स जेड, बस ये इसका आंसर था, ठीक है। अब यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर है तो इसको हम ऐसे लिख सक-, लिख सकते हैं three x plus y plus z bracket में थ्री एक्स स्क्वायर तो नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा plus y z plus z square और ये as it is three x y minus y z minus three x z, that's it. ये क्वेश्चन नंबर 11 था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 है, यहाँ पे वेरीफाई करना है that x cube plus y cube plus z cube minus three x y z बराबर है one by two x plus y plus z bracket में एक्स माइनस वाई का whole square y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर। सो इसमें से हम किसी एक को सॉल्व करेंगे एंड देखेंगे क्या जो दूसरा पार्ट है उसके इक्वल है या नहीं। That means कि L H S R H S के बराबर है या नहीं। सो एक को उठाते हैं, आप चाहें इसको भी कर सकते हैं इसको भी, तो मैं इसको करके दिखाती हूँ। यहाँ पे देखो, पहले लिखो यहाँ पे one by two x plus y plus z and bracket में जो है हमारे पास एक्स माइनस वाई का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर, राइट, हमारे पास यही है। तो हम क्या करेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर के फॉर्म में इनको स्प्लिट कर लेंगे। तो one by two x plus y plus z and bracket में जब इसको स्प्लिट करोगे तो x square minus two x y plus y square, right, plus y का स्क्वायर हो जाएगा minus two z x plus y, z square, right, यहाँ पे प्लस फिर जेड माइनस जेड का square minus two z x plus x square हो गया। अब देखो पहले यहाँ पे लिखो one by two x plus y plus z and यहाँ पे देखो एक्स स्क्वायर और x square, two x square हो गया, two x square, y square y square plus two y square हो गया, जेड स्क्वायर जेड स्क्वायर तो प्लस टू जेड स्क्वायर हो गया। एंड अब वापस से यहाँ देखो minus two x y minus two z x minus two, two z x यहाँ पे था ना, टू जेड वाई होगा, ठीक है, टू जेड वाई एंड यहाँ पे टू जेड एक्स है। अब सब में टू टू है तो टू हम कॉमन ले लेंगे, तो one by two x plus y plus z, bracket के बाहर टू अगर कॉमन ले लोगे तो क्या बचेगा अंदर, x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x, right. अभी देखो टू और टू डिवीजन में है तो इसलिए डिवाइड हो जाएगा। हमारे पास बचा x plus y plus z and दूसरी ब्रैकेट में x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x, right. So देखो यही मैंने एज इट इज यहाँ लिखा। अब ये जो नंबर है ना x plus y plus z, इसका मल्टीप्लाई इसमें होगा, तो एक एक करके मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो एक्स का मल्टीप्लाई यहाँ करोगे सो एक्स क्यूब, फिर एक्स वाई है तो x y square plus x z square, right. अब इसके बाद इसमें होगा तो minus x square y minus x y z minus z x square. समझ में आया? बस एक्स का मल्टीप्लाई किया अभी यहाँ तक। अब क्या है, वाई का है तो plus y into x square तो वाई एक्स स्क्वायर, फिर वाई इंटू वाई स्क्वायर तो वाई क्यूब हो जाएगा, फिर वाई इंटू जेड स्क्वायर तो वाई जेड स्क्वायर, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ तक, यहाँ तक हो गया, इसको लिखो, ये हो जाएगा x y z sign minus का हो जाएगा माइनस वाई स्क्वायर जेड यहाँ पे, एंड यहाँ पे हो जाएगा minus y into z x करोगे तो एक्स वाई जेड, ठीक है, एक्स वाई जेड हो गया। अब जेड की बारी है तो जेड इंटू एक्स स्क्वायर तो z x square plus z y square plus z का cube minus z x, x y z, right. अब उसके बाद minus y z square minus z square x. अब इतना करने के बाद इन सब में यहाँ पे देखना है कौन सा चीज़ जो है वो माइनस प्लस हो रहा है। देखो एक्स वाई स्क्वायर प्लस में है और x y, x square y है ना, तो हमें एक्स वाई स्क्वायर ढूंढना है। एक्स वाई स्क्वायर कहाँ पे है, एक चीज़ ध्यान देना, मैंने यहाँ पे क्या किया, वाई का मल्टीप्लाई जब यहाँ पे होगा तो वाई स्क्वायर एक्स हो जाएगा ना, तो वाई स्क्वायर एक्स, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, देखो एक्स वाई स्क्वायर है, एक्स वाई स्क्वायर, ये प्लस में या माइनस, इसलिए कैंसिल हो जाएगा, प्लस माइनस जीरो हो जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाई है और यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाई, ये भी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक्स जेड स्क्वायर है और यहाँ पे एक्स स्क्वायर जेड है, तो हमें एक्स स्क्वायर जेड ढूंढना पड़ेगा। ये देखो इसके नीचे ही है तो ये कैंसिल हो जाएगा।
इसी तरीके से वाई स्क्वायर जेड है, वाई जेड स्क्वायर है यहाँ पे, Y square Z, Z Y square, देखो ये प्लस माइनस कैंसिल हो गया, जेड स्क्वायर एक्स और Y Z square, Y Z square, ये प्लस है ये माइनस है, कैंसिल हो गया। अब क्या बचा, X Z square, X Z square, plus minus ये भी कैंसिल हो गया। हमारे पास क्या क्या बचा है, देखो अब कुछ भी नहीं बचा, एक तो ये बच गया है, ये बच गया है, ये बच गया है, और तीनों में एक्स वाई जेड कॉमन है। तो हम क्या लिखेंगे, X cube plus Y cube plus Z cube, यही तो बचा है, X cube Y cube Z cube, ठीक है। उसके बाद ये तीनों बचे हैं, तो हम क्या लिखेंगे, minus three X Y Z. तो अभी हमने क्वेश्चन में क्या लिखा था, यहाँ पे देख सकते हैं, जो वेरीफाई करना था, ऊपर वेरीफाई करना था X cube plus Y cube plus Z cube, यही यहाँ पे भी है और यही यहाँ पे भी है नीचे। तो हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं, हेंस प्रूव एल एच एस जो है आर एच एस के बराबर है, राइट। सो ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, थोड़ी सी मिस्टेक हुई थी यहाँ पे जो कि मैंने सही कर दी, राइट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, question number thirteen. So question number thirteen है, अगर x plus y plus z बराबर जीरो है तो क्या x cube plus y cube plus z cube बराबर होगा थ्री एक्स वाई जेड के। सो, इसको देखते हैं, हमने अभी एक फॉर्मूला पढ़ा है कि x cube plus y cube plus z cube minus three x y z बराबर होता है x plus y plus z and bracket में x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x, यही फॉर्मूला पढ़ा है ना। अब जब इसमें से एक जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो गया और जीरो का मल्टीप्लाई कितने भी बड़े नंबर से कर दो जीरो ही आना है। सो हम क्या लिखेंगे, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z बराबर इसकी जगह जीरो मल्टीप्लाई इसके x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x, तो क्या होगा, जीरो ही हो जाएगा। सो जब x cube plus y cube plus z cube minus three x y z बराबर है जीरो के, तो क्या हम ये नहीं लिख सकते कि x cube plus y cube plus z cube, ये माइनस थ्री एक्स वाई इधर जाएगा तो zero plus three x y z हो जाएगा। अब प्लस जीरो का मतलब कुछ भी नहीं है, तो हम लिख लेंगे x cube plus y cube plus z cube बराबर है थ्री एक्स वाई जेड के, जो कि हमने दिखा दिया, जो उन्होंने बोला था कि show that, right. Now question number fourteen करते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के फर्स्ट में इन्होंने बोला है बिना कैलकुलेशन किए आपको ये बताना है, और अभी मैंने आपको ये वाला फॉर्मूला बताया, कोई फॉर्मूला तो नहीं है बट अगर ये हमने प्रूफ किया है इसको तो इसके ब्यापे में इसको सॉल्व कर सकते हैं। आप इसको लर्न मत कर लेना। देखो यहाँ पे A cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री एक्स वाई जेड के होता है, तो हम भी लिख सकते हैं three into minus twelve into seven into five. अब बस मल्टीप्लाई करना है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, thirty six minus thirty six into seven five ज़ा थर्टी फाइव, राइट। सेवन फाइव से थर्टी फाइव हो गया, इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, अगर मैं सेवन ही लिखूँ, ठीक है, सेवन इंटू फाइव लिखूँ, इससे क्या होगा, आसानी होगी। देखो कैसे, अब देखो इसका और इसका मल्टीप्लाई करो, जीरो है ना, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन प्लस थ्री एटीन, तो माइनस वन एटी आ गया। अब सेवन, तो एटीन सेवन जा वन ट्वेंटी सिक्स होता है और जीरो ऐड कर दो तो आसान हो गया कैलकुलेशन। वैसे thirty six into thirty five करना होता, ऐसे हमारा ये आंसर आ गया। एक क्वेश्चन और है इसी में जो हम कर लेते हैं। सेकंड है ट्वेंटी एट का क्यूब प्लस माइनस फिफ्टीन का क्यूब प्लस माइनस थर्टीन का क्यूब, तो इसको भी हम लिख सकते हैं इक्वल्स टू है थ्री एक्स वाई जेड के। So three into minus twenty eight into minus fifteen into minus thirteen, right. अब बस कैलकुलेशन करना है हमें, तो ट्वेंटी एट में थ्री का मल्टीप्लाई करो, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री टू जा six plus two eight, eighty four हो गया, into minus fifteen minus thirteen. अब फिर से मल्टीप्लाई करना है यहाँ पे, तो minus fifteen into minus thirteen करोगे तो प्लस हो जाएगा, राइट, और इसमें इंटू करोगे तो प्लस ही रहेगा क्योंकि दो हमने माइनस ऑलरेडी कर लिया, तो इसका पहले इसके साथ करते हैं। फिफ्टीन फोर जा क्या होता है सिक्सटी, सिक्स इस पे फॉरवर्ड हो जाएगा। फिफ्टीन एट जा होता है one twenty, one twenty plus six करोगे तो वन ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे minus one twenty, one twenty six zero into minus thirteen. अब यहाँ पे थर्टीन यहाँ पे कर दो, thirteen into zero thirteen, thirteen seven जा क्या होता है सेवेंटी एट, एट हो गया, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स प्लस सेवन करोगे तो यहाँ पे थर्टी थ्री या फिर समथिंग होगा। हम्म, हम्म, तो ये आएगा one six three eight zero के समथिंग, जबकि ये माइनस माइनस प्लस हो जाए, तो ये इसका आंसर हो गया, राइट। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, give possible expressions for length and breadth of each of the following rectangles in which their areas are given. तो कहने का मतलब है यहाँ पे हमें एरिया गिवन है और हमें बताना है कि लेंथ और ब्रेड्थ क्या होगी। तो हमें पता है एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, length into breadth, L into B होता है। तो बेसिकली हमें इसका फैक्टर ढूंढना है। फैक्टर ढूंढने के लिए देखो ये क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, A square twenty five A square minus thirty five A plus twelve. तो हम इसका मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ, ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी फाइव करोगे तो क्या आएगा थ्री हंड्रेड होगा। अब हमें दो नंबर ऐसे ढूंढने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने पे तो थ्री हंड्रेड आए और प्लस माइनस करने पे हमें थर्टी फाइव मिले। सो ऐसे दो नंबर क्या हो जाएंगे यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे थर्टी इंटू टेन करती हूँ तो थ्री हंड्रेड आ रहा है, लेकिन अगर थर्टी प्लस टेन करोगे तो थर्टी फाइव तो नहीं तो फोर्टी आ रहा है। सो इसके लिए हमें क्या ढूंढना पड़ेगा, अगर मैं thirty five, thirty five into fifteen करती हूँ तो ये गलत हो जाएगा ना, नहीं ये भी ज़्यादा हो जाएगा। तो अगर देखो यहाँ पे मैं अगर ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन करती हूँ तो तो थर्टी थ्री हंड्रेड आ रहा है, और अगर इसको प्लस कर रही हूँ तो हमारे पास थर्टी फाइव। सो ये देखो इस तरीके से आपको सोचना पड़ेगा जो मैंने यहाँ पे सोचा है। तो अब क्या करेंगे, इसको फैक्टराइज करते हैं। यहाँ पे twenty five a square minus twenty a minus fifteen a, तभी यहाँ पे प्लस होगा, प्लस ट्वेल्व। अब इसमें और इसमें फाइव कॉमन है तो फाइव ए अगर मैंने कॉमन ले लिया, ब्रैकेट में क्या बचेगा, फाइव ए माइनस फोर, ठीक है, five a minus four minus fifteen है यहाँ पे और यहाँ पे ट्वेल्व है, राइट। दोनों में क्या कॉमन है, थ्री कॉमन है, थ्री बाहर ले लिया तो यहाँ पे फाइव ए और माइनस लिया है तो ब्रैकेट में चेंज हो जाएगा साइन, इसलिए फोर हो जाएगा, राइट। अब ये दोनों सेम है तो इन दोनों को एक बार लिख लो, फाइव ए माइनस फोर और यहाँ पे five a minus three. That means या तो ये एल हो सकता है, या तो ये बी, या तो ये एल हो सकता है, या तो ये बी। तो इसका मतलब है एल एंड बी हमें पता चल गया। सो यहाँ पे लिख दो L equals to, that means length five a minus four and ये फाइव ए, ठीक है, फाइव ए, और जो बी है हमारा five a minus three, that's it, right. इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर बी करते हैं। देखो बी है, ये भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो thirty five y square and twelve, इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तो थर्टी फाइव इंटू ट्वेल्व करोगे तो आंसर आएगा यहाँ पे फोर हंड्रेड ट्वेंटी। अब इसको फैक्टराइज करोगे तो अगर ट्वेंटी एट इंटू फिफ्टीन करते हो तो फोर ट्वेंटी आ रहा है, और अगर इसको माइनस करते हो ट्वेंटी एट में से फिफ्टीन को तो हमें थर्टीन मिल रहा है, तो इसका मतलब ये सही है। तो इस तरीके से सोचो एंड इसको फैक्टराइज करो। तो यहाँ पे लिखो थर्टी फाइव वाई स्क्वायर, अब यहाँ पे प्लस है तो अगर मैं plus twenty eight y minus fifteen y करती हूँ तो मैं थर्टीन मिलेगा, माइनस ट्वेल्व, राइट, क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है तो इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो थर्टीन आएगा, थर्टीन एंड साइन किसकी रहेगी, बड़े वाले की, तो इसलिए प्लस हो गया। थर्टी फाइव और ट्वेंटी एट क्या कॉमन है, सेवन वाई बाहर लेंगे तो फाइव वाई प्लस फोर बचेगा, और यहाँ पे माइनस है तो अगर मैं माइनस कॉमन ले लेती हूँ थ्री वाई, ठीक है, आ, सिर्फ थ्री, तो अब अंदर क्या बचेगा, five y minus four, right, three five ज़ा फिफ्टीन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। नाउ दिस सॉरी यहाँ पे माइनस कॉमन लिया तो ब्रैकेट में प्लस हो जाएगा, ठीक है, और ये दोनों कॉमन है, so five y plus four हमारा ब्रैकेट में हो गया, सेवन वाई माइनस थ्री, तो हम कह सकते हैं L equals to five y plus four and B equals to seven y minus three. तो इसमें से कोई सा भी मान सकते हैं, इसको बी भी मान सकते हैं, इसको एल मान सकते हैं, ठीक है, तो वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, लेकिन एल इंटू बी हमारा एल और बी ये हो गया, राइट। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में वॉल्यूम बताना है क्यूबॉइड का, तो क्यूबॉइड का वॉल्यूम क्या होता है, लिखो volume of cuboid equals to, volume of cuboid का मतलब होता है L into B into H, L B H होता है, ठीक है। सो हमें इसको क्या करना है, फैक्टराइज करना है एक तरीके से, कॉमन लेना है। तो आ, देखो इसमें ये क्या है, पॉलिनोमियल इन टू वेरिएबल्स, तो इसमें हम किस तरीके से फैक्टराइज करेंगे, इसमें बाय ग्रुपिंग मेथड। तो ग्रुपिंग मेथड क्या हो सकता है, three x square minus twelve x का क्या हो सकता है, देखो इसमें थ्री एक्स है, इसमें भी थ्री एक्स, तो थ्री एक्स अगर मैंने कॉमन ले लिया तो ब्रैकेट में एक्स माइनस फोर बचेगा। सो हमारा क्या हो जाएगा एल बी एच, तो यहाँ पे एक तो थ्री और x into x minus four. So हमारा एल बी एच इस तरीके से हो गया, राइट। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है twelve k y square plus eight k y minus twenty k. तो अब इसमें हमें एल बी एच बताना है, वॉल्यूम बताना है। सो पहले देखो ट्वेल्व, एट और ट्वेंटी सब में फोर कॉमन है और के तो सब में है, तो हम फोर के अगर कॉमन ले लेते हैं तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, फोर थ्री या ट्वेल्व, तो थ्री वाई बचेगा plus two y minus five, only five, ठीक है। अब देखो यहाँ पे वाई स्क्वायर था तो ये वाई लिखो, three y square plus two y minus five. अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया यहाँ पे, तो इसको हम उस तरीके से फैक्टराइजेशन कर लेते हैं इसका। फोर के लिखो, थ्री फाइव से फिफ्टीन होता है तो हम फिफ्टीन को फाइव थ्री या फिफ्टीन बना सकते हैं, तो three y square plus five y minus three y minus five, right. अब दोनों में वाई कॉमन है तो वाई बाहर ले लेंगे तो क्या बचेगा, थ्री वाई, यहाँ पे वाई कॉमन ले लिया तो थ्री वाई प्लस फाइव बचेगा, ठीक है। माइनस अगर मैंने कॉमन ले लिया माइनस वन, जब कुछ भी कॉमन नहीं होता तो हम माइनस वन ले लेते हैं। माइनस वन इसलिए लिया है क्योंकि यहाँ पे माइनस है तो प्लस हो जाएगा, तो three y plus one, right. अब ये दोनों कॉमन है तो three y plus one plus five and दूसरे ब्रैकेट में वाई माइनस वन, और ये फोर के तो था ही यहाँ पे, ठीक है। सो हमारे पास क्या हो गया, एल बी एच क्या हो गया, तो four k three y plus five and y minus one, that's it. So L B H, right. So यहाँ पे ये एंड होता है हमारा 2.4। आई होप आप सभी को समझ में आया होगा। मैंने सारी वीडियो डाल रखी है, आई बटन पे मैं इसका लिंक दे दूंगी, आप वहां से सारे वीडियो देख सकते हो पूरे क्वेश्चन की।
आई होप आपको ये एक्सरसाइज समझ में आई होगी। अगर समझ में आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दो एंड अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करो। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।